गौरकपूर, फूलपूर, लोगसभा उप्चुनाव और फिर राजे सभा चुनावी नतीजों के बाद जड़चा इस बात पर हो रही है कि सपा और बासपा के गटवंदन से किसको जादा फाइदा होगा अखलेश को या फिर मायावती को नतीजों को देखते हुए तो ये ही कहा जा रहा है कि अभी तक सपा को ही जादा फाइदा हुआ है लेकिन जानकारों का कहना है कि 2019 के आम चुनावों में बीएसपी फाइदे में रहेगी शायद यही वज़ा है कि पाइटी नेताओं की मीचिंग मायावतीनी केराना लोगसभा उपचुनाव और नूरपूर विधान सभा बाइपोल में सपा को जमर्थन देने की बात कही है यानि आम चुनाव से पहले सपा और बासपा के मजबूत गड़ जोड की प्रस्ट भूमी इन उपचुनावों में तयार होती नजर आ रही है शायद इन सवालों में इस बात का जवाब भी चुपा है कि 2019 में सपा और बासपा के वो एक दूसरे को ट्रांसपर भी हो पाते हैं